Hello everyone, welcome to all of you in UPPSC wallah। आज हम लोग बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, जिसमें पहला है sengol, कि sengol आखिर है क्या, किसको कहते हैं, कैसे ओरिजिनेट हुआ, एंड सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट के जो पार्लियामेंट्री inauguration प्रोसेस है उसने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को कैसे ब्रीच किया है। कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज इस तरह के दावे कर रही हैं कि जो पार्लियामेंट्री inauguration प्रोसेस चल रही है उसी inauguration के साथ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का डेलिबरेटली कहीं ना कहीं वायलेशन किया जा रहा है। ये चीज समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे ये चीज हुआ और कैसे हमारी हिस्ट्री में से sengol अचानक से गायब हो जाता है। पहले हम ये समझते हैं कि आखिर sengol है क्या। sengol बेसिकली अगर देखा जाए एक सिंबल है अथॉरिटी का। पुराने टाइम पे अगर चोल जो राजवंश हुआ करते थे वहां पे जब पावर को ट्रांसफर किया जाता था तो पावर के ट्रांसफर के तौर पे, एक प्रतीक के तौर पे, एक चिन्ह के तौर पे वहां पे sengol एक दंड के रूप में वहां पे ट्रांसफर किया जाता था, जो कि रिकॉग्नाइज करता था कि एक अथॉरिटी से दूसरे अथॉरिटी के पास पावर को ट्रांसफर किया जा रहा है। बट अगर हम इसको थोड़ा सा और पीछे लेके जाएं तो इसका कॉन्सेप्ट महाभारत में भी दिखता है। महाभारत में अगर तुम देखो पुराने टाइम पे भी जब पावर ट्रांसफर हुआ करती थी या उस टाइम पे जो राजा हुआ करते थे, एक राजा से दूसरे राजा की तरफ पावर ट्रांसफर होती थी, तो वहां पे उनका जो मुकुट होता था उसको ट्रांसफर किया जाता था। साथ में राजा जो है वो अपने हाथ में एक राजदंड लिए रहता था, जो राजदंड इस चीज का सिंबल था कि वो वहां पे अथॉरिटी रखता है और जिस अथॉरिटी के साथ साथ वो न्याय की शक्ति को भी प्रदर्शित करता था, यानी कि जस्टिस का सिंबल भी, जस्टिस के सिंबल के तौर पर भी रिकॉग्नाइज किया जाता था कि एक राजा है और राजा एक्चुअल में न्यायप्रिय है, वो सभी के साथ न्याय करेगा। और उसके ट्रांसफर होते ही वो ये दिखाते थे कि अब अगला सक्सेसर आ चुका है और अब इसके पास ये अथॉरिटी है कि वो अपने विचारों से और अपनी जो सोच है, अपनी प्रतिभा है, उसके आधार पे एक्चुअल में न्याय करेगा। यानी कि जो ये दंड है, ये दंड एक्चुअल में न्याय का कहीं ना कहीं प्रतिरूप के तौर पे देखा जाता है, एक अथॉरिटी के प्रतिरूप के तौर पे देखा जाता है इंडिया में, जिसकी शुरुआत चोल राजवंश में देखी गई और उसके बाद कई सारे वहां पे जो उनके सक्सेसर थे वहां पे इस चीज को रिकॉग्नाइज किया गया। कई सारी और जगह पे ये चीज रिकॉग्नाइज करी गई है, लेकिन धीरे-धीरे ये कॉन्सेप्ट एलिमिनेट हो, होता चला गया और इन्वेडर आने के साथ जो कहीं ना कहीं फॉरेन इन्वेडर आए, ये परंपरा कहीं ना कहीं नष्ट हो गई। इसी तरीके से अगर वेस्ट में इस तरह की बात करें तो वेस्ट में भी इस तरह के दंड का कॉन्सेप्ट वहां पे हुआ करता था। रोमन एम्पायर में इस तरह के एविडेंस मिलते हैं कि वहां पे भी इस दंड को एक प्रतीकात्मक रूप से, एक सिंबॉलिक रूप से वहां पे एक गेस्चर के तौर पे दिखाया जाता था। यानी कि ये एक तरीके का सिंबल है जो पावर का, एक तरीके से कह सकते हो कि पावर को रिप्रेजेंट करता है, एक अथॉरिटी को रिप्रेजेंट करता है। अब हुआ क्या, जब 1947 में कहीं ना कहीं जब ब्रिटिशर्स से इंडिया की तरफ पावर को ट्रांसफर किया जाना था तो उस टाइम पे ये एक क्वेश्चन मार्क अराइज हुआ कि हम कैसे इस चीज को जस्टिफाई करेंगे, कैसे सिग्निफाई करेंगे, कैसे सिंबॉलिकली ट्रांसफर करेंगे कि हाँ एक जगह से ब्रिटिशर्स से इंडिया को एक्चुअल में पावर को ट्रांसफर किया गया है। तो वहां पे जो वॉइसरॉयज थे, ठीक है, उन्होंने ये क्वेश्चन उठाया अब जब ये सारी चीजें हुई तो फिर नेहरू जी ने ये क्वेश्चन अपने जो कहीं ना कहीं करीबी जो राजगोपालाचार्य जी थे उनसे वहां पे इस चीज के बारे में कंफर्म किया कि आखिर हम ऐसे कैसे करें। माउंटबेटन सर ने उनसे बात करी थी और फिर नेहरू जी ने अपने जो करीबी हैं उनसे इस चीज के बारे में जिक्र किया। अब उनको ये जिम्मेदारी दी गई कि कहीं ना कहीं सिंबॉलिकली पावर ट्रांसफर को दिखाने के लिए हमारे पास कुछ ऐसी चीज होनी चाहिए। तो उन्होंने फिर हिस्ट्री को खंगालना शुरू किया, बात करी वहां पे जो मठाधीश वगैरह होते थे साउथ में उनसे बातचीत करी और वहां पे sengol का कॉन्सेप्ट निकल कर आया। और फिर पूरे विधि विधान के साथ जो एक रीत, रीति है, एक जो रिचुअल्स हैं साउथ के, उन रिचुअल्स के साथ वहां पे उसको बनाया गया, नंदी को ऊपर रखा गया क्योंकि नंदी एक्चुअल में सिंबल है अथॉरिटी के। और उस sengol को वहां पे आ, क्या कहते हैं माउंटबेटन जी को वहां पे दिया गया एंड then उसको लेके फिर उसका शुद्धिकरण करके एक्चुअल में फिर नेहरू जी को ट्रांसफर किया गया और वो एक सिंबॉलिकली कहीं ना कहीं रिकॉग्नाइज किया जाता है कि हाँ ये पावर ट्रांसफर हुई है। फिर उसके बाद उस जो कहीं ना कहीं sengol है, दंड है, उस दंड को एक म्यूजियम में वहां पे जाके रख दिया जाता है और उसके बारे में हिस्ट्री से कहीं ना कहीं जो उसकी नदारद है वो देखने मिलती है कि वहां उसके बाद उस चीज को नहीं देखा गया कभी भी हिस्ट्री में, और इस चीज से बहुत सारे लोग अनभिज्ञ रहे। अचानक से ये चीज राइज होती है, उसका कारण है क्योंकि एक साउथ की कोई लेखिका है, उन्होंने वहां पे मोदी जी को पत्र लिखा और उसके बारे में अवगत कराया। अब जैसे इस चीज के बारे में मोदी जी को पता चला तो फिर उन्होंने अपने अधिकारियों को उसके पीछे लगाया कि आखिर ये गया कहां, उसके, उसको निकाला गया, फिर उसके बारे में पूरी विधि विधान के बारे में समझा गया, सारी चीजें हुई। और अब अचानक से जब एक्चुअल में पार्लियामेंट्री inauguration हुआ तो उसको वहां से निकाल के और उसकी जगह पे प्रतिस्थापित करने की बात होनी शुरू हो गई। और इसी के साथ राइज हुई कंट्रोवर्सी, क्योंकि बहुत सारे लोग इस तरीके का एलिगेशंस लगा रहे हैं कि ये पावर ट्रांसफर का एक्चुअल में सिंबल है। जब एक जगह से दूसरी जगह पे पावर ट्रांसफर होती है तो 1950, अ, 1947 के टाइम पे पावर ट्रांसफर हुआ था, इसलिए उसको वहां पे सिंबॉलिकली आप दिखा सकते हैं। लेकिन अभी करंट में पावर कहीं पे भी ट्रांसफर नहीं हो रहा है। हम एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस के थ्रू एक्चुअल में पावर को ट्रांसफर करते हैं, एक अथॉरिटेरियन सिस्टम से किसी दूसरे सिस्टम में पावर ट्रांसफर नहीं हो रहा या दूसरी कंट्री को पावर ट्रांसफर नहीं हो रहा, तो इसका अचानक से पर्पस क्या? जबकि गवर्नमेंट का यह कहना है कि ये हमारे लिए एक सिंबॉलिक गेस्चर है कि हम एक, एक देश की सरकार चलाते हैं, हमारी अथॉरिटी है यहाँ पे, और एक किसी व्यक्ति विशेष की अथॉरिटी नहीं बल्कि सदन की अथॉरिटी है, तो इसको एक्चुअल में वहां पे सदन में लगा देना चाहिए एक सिंबॉलिक रूप से कि पूरे, अ, इंडिया में एक सदन की अथॉरिटी, यानी कि लोगों, क्योंकि लोकसभा बेसिकली रिप्रेजेंट करता है पीपल्स को, तो उसको वहां पे इंस्टॉल करके ये दिखाना चाह रहे हैं कि आज की डेट में इंडिया के सिटीजन की अथॉरिटी है, जो प्रियम्बल में लिखा भी हुआ है कि we the people of India.
तो गवर्नमेंट का यह मानना है। फिर सेकंड कंट्रोवर्सी यहां पे आती है, अगर देखोगे तो पार्लियामेंट के बारे में कि पार्लियामेंट का जो नया एक्चुअल में अभी inauguration जो आज के डेट में चल रहा है, नई बिल्डिंग बनाई गई है, इसको लेके अब यहां पे कंट्रोवर्सी स्टार्ट होती है। पहली चीज यहां पे कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई कि हमें नई पार्लियामेंट की रिक्वायरमेंट क्यों है। हमारे पास ऑलरेडी हमारा ऐतिहासिक बिल्डिंग है, हम उसको अबंडन करके एक नई पार्लियामेंट्री बिल्डिंग में शिफ्ट हो रहे हैं जो कि अच्छा नहीं है, कई लोगों का यह मानना था। हमें इसकी नीड क्यों है? तो पहली चीज इसकी नीड के बारे में समझते हैं। नीड इसलिए है क्योंकि हमारी पॉपुलेशन आज के डेट में वर्ल्ड की लार्जेस्ट पॉपुलेशन हो चुकी है। अब उसी पॉपुलेशन के हिसाब से हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनका नंबर बढ़ना लगभग तय है। तो ऐसे में पुरानी जो बिल्डिंग बनाई गई है, पुरानी जो बिल्डिंग एग्जिस्ट करती है, उसमें उतनी कैपेसिटी नहीं है, इसी वजह से अब नए बिल्डिंग की रिक्वायरमेंट है। दूसरा, ठीक है, समझ में आता है कि नई बिल्डिंग की रिक्वायरमेंट है। अब जब ये बिल्डिंग बन जाती है तो इसके बाद इसके inauguration को लेकर कंट्रोवर्सीज स्टार्ट हो जाती हैं। कई लोगों का यह मानना है कि राष्ट्रपति जी को एक्चुअल में इसको इनॉग्रेट करना चाहिए। दूसरा चीज, कई लोगों का यह मानना है कि लोकसभा स्पीकर और राज्यसभा के जो चेयरमैन हैं, इस इन लोगों को एक्चुअल में इनॉग्रेट करना चाहिए, ये उनकी अथॉरिटी है। और अगर ऐसा नहीं होता है तो ये clear cut separation of power का वायलेशन होगा। सेपरेशन ऑफ पावर एक्चुअल में कॉन्सेप्ट क्या है? सेपरेशन ऑफ पावर का मतलब है शक्तियों का विभाजन, जहां पे लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी की अपनी अपनी पावर ट्रांसफर करी गई है। अब सवाल ये उठता है कि किसी बिल्डिंग या किसी इंस्टीट्यूशन या किसी प्रोजेक्ट को इनॉग्रेट करने से क्या सेपरेशन ऑफ पावर का वायलेशन होगा? क्योंकि उनका यह दलील था कि एक्चुअल में ये लेजिस्लेचर का पार्ट है, तो जो लेजिस्लेटिव अथॉरिटी है उनको एक्चुअल में इनको इनॉग्रेट करना चाहिए। तो अगर संविधान को गौर से पढ़ते हैं तो कहीं पे भी ऐसा ये चीज नहीं लिखी हुई है और कहीं पे भी उसकी ऐसी इंटरप्रिटेशन नहीं निकलती है कि किसी बिल्डिंग को इनॉग्रेट करने से किसी भी तरह का कॉन्स्टिट्यूशन का वायलेशन होता है। इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट में अपील भी, वहां पे केस भी फाइल करा गया और सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको इसको कैंसिल कर दिया, उसको खारिज कर दिया। कारण यही है क्योंकि वहां पे बेसिकली जो सेपरेशन ऑफ पावर की बात हुई है वो बेसिकली अगर देखा जाए उनकी जो कॉन्स्टिट्यूशनल पावर है उसके कॉन्टेक्स्ट में सेपरेशन ऑफ पावर की बात आती है। लेकिन कहीं पे भी संविधान में किसी बिल्डिंग को इनॉग्रेट करने से या किसी प्रोजेक्ट को इनॉग्रेट करने की पावर से रिलेटेड कहीं पे भी इस तरह की चीजों का उल्लेख नहीं है और ना ही इंटरप्रिटेशनली वहां पे इसको आप जस्टिफाई भी कर सकते हैं। तो ये जो चीजें कहीं ना कहीं दी जा रही थी वो भी गलत है। अब दूसरी बात आती है कि राष्ट्रपति को इनको इनॉग्रेट करना चाहिए क्योंकि राष्ट्रपति देखा जाए फर्स्ट पर्सन ऑफ इंडिया माने जाते हैं। तो अगर पुराने हिस्टोरिकल एविडेंसेस को देखा जाए, पुराने रिकॉर्ड्स को अगर निकाल के देखा जाए, तो हमेशा जिस सरकार ने अगर किसी भी तरह का प्रोजेक्ट को बनाया है तो वो लगभग कोशिश करती है कि उसका क्रेडिट ले, और ये हर पार्टी ने, हर तरह की सरकारों ने ये हमेशा से किया है। तो अगर ये पार्टी, अगर आज की डेट में जो एग्जिस्टिंग पार्टी अगर इस तरह का काम करती है तो इसमें इस तरह का किसी भी तरह का किसी की जो कहे कहा जाए कि उनका पद की गरिमा को ठेस पहुंचाया जा रहा है, ऐसा कहीं पे भी नहीं हो सकता। क्योंकि अगर कोई भी गवर्नमेंट, ये गवर्नमेंट कॉल है कि वो किसको ये अपॉर्चुनिटी देना चाहते हैं कि कौन इनॉग्रेट करेगा, ये गवर्नमेंट की कॉल है और ये हमेशा से हिस्टोरिकल एविडेंस के तौर पे देखे जा सकते हैं। तो इस तरह की जो कहीं ना कहीं अगर जो कंट्रोवर्सी बनाने की कोशिश करी गई है, ये कंट्रोवर्सी एक्चुअल में वैलिड नहीं मानी जा सकती। पुराने हिस्टोरिकल एविडेंस के बेसिस पे, कॉन्स्टिट्यूशनल ग्राउंड्स के ऊपर भी देखा जाए तो इस तरह की कंट्रोवर्सी बनती नहीं है। ठीक है, तो ये चीज थोड़ा सा समझना जरूरी है। तो बाकी और चीजें कंट्रोवर्सीज अभी देखते हैं इनॉग्रेशंस के बाद क्या है। अगर हम पुरानी बिल्डिंग्स के रिकॉर्ड्स को भी देखें तो पुरानी बिल्डिंग्स एक्चुअल में काफी पुरानी हो चुकी है। 1999 के टाइम पे एक्चुअल में इसको बनाने की प्रक्रिया को स्टार्ट किया गया था और लगभग उस टाइम पे ऑर्डर दिया गया था और लगभग 1921 से लेकर 1927 तक लगभग ये छह साल में बनके तैयार हुई थी। तो समझ सकते हो कि कितना लंबा टाइम इस बिल्डिंग को हो गया, ऑलमोस्ट सौ साल के अप्रॉक्स इस बिल्डिंग को हो चुके हैं। तो अब नई बिल्डिंग में शिफ्ट होने का टाइम आ चुका था और रिक्वायरमेंट भी थी। और जो नई बिल्डिंग बनी है वो बेसिकली अपनी कल्चरल डाइवर्सिटीज को एक्चुअल में रिप्रेजेंट भी करती है। उसका जो स्ट्रक्चर देखोगे तो मयूर पंख वगैरह के साथ बिल्कुल आर्किटेक्चरल डिजाइन जो है वो यूनिक रखी गई है और ये डाइवर्सिटी को रिप्रेजेंट करती है। साथ में जो आगे आने वाला जरूरतें हैं, जो रिक्वायरमेंट है, सिक्योरिटी पर्पज से भी देखा जाए, नंबर्स ऑफ सीट्स के हिसाब से भी देखा जाए, तो उन सारे पैरामीटर्स को फुलफिल करती है। तो आज के लिए इतना ही। All the best, take care, bye bye.